News Express के Operation Prime Minister दिखाए जाने के बाद देश में पोल सर्वे करने वाली कंपनियों पर बड़े सवाल खड़े हो गए हैं। सवाल उठते हैं कि क्या पैसे के बल पर नतीजे अपने पक्ष में किए जा सकते हैं? क्या पैसे के दम पर लोकतंत्र के साथ इतना बड़ा विश्वासघात हो रहा है? क्या ओपिनियन पोल पर बैन लगना चाहिए? देखिए सबसे पहले ये खास रिपोर्ट।
News Express के Operation Prime Minister दिखाए जाने के बाद साफ हो गया है कि लोकतंत्र के साथ सबसे बड़ा विश्वासघात हो रहा है। Operation Prime Minister ने साबित कर दिया कि किस तरह पोल सर्वे कराने वाली कंपनियाँ चंद पैसों के नाम पर किसी भी राजनीतिक पार्टी के लिए हवा बनाने का काम करती हैं।
Hi. Hi, Sugandha.
So she assists.
Okay. So even uh, you can see me only appearing on Times Now and appearing on Times Now and
सबसे बड़ा सवाल, क्या ओपिनियन पोल पर बैन लगना चाहिए?
Met my friends and all that. Then
News Express ने Operation Prime Minister में 11 कंपनियों की हकीकत से पर्दा उठाने का काम किया है। इस sting ऑपरेशन के दिखाए जाने के बाद यह देश के कई बड़े अखबारों की सुर्खियाँ बन गया।
The place that he was at. So I said that okay, I'm traveling back to meet you.
Operation Prime Minister के बाद साफ हो गया, सर्वे कंपनियाँ पैसे लेकर सीट बदल सकती हैं,
I cannot even give my name properly directly to Aastha for that matter. Hi.
Sugandha.
Hi, Sugandha.
सर्वे कंपनियाँ पैसे लेकर वोट शेयर बदल सकती हैं।
That we can work for uh, the first part of the work that you discussed of doing your uh, constituency level work.
सर्वे कंपनियों को सर्वे के एवज में काले धन से कोई गुरेज नहीं।
I can, you know, further put 2% here or 2% here on that and vote share basis.
सर्वे कंपनियाँ मार्जिन ऑफ एरर की आड़ में बड़ा गड़बड़ झाला करती हैं।
And uh, that will be within the 5% is what he said is the 5% error. Normally what we do is 3.
राजनीतिक पार्टियों के लिए झूठी हवा बनाने के लिए पोल का इस्तेमाल होता है।
Hmm.
कि इस पार्टी का इस स्टेट में इतना आप शो कर दीजिए।
Hmm.
महाराष्ट्र में we have tie up with some other political party, तो महाराष्ट्र में इस पार्टी का अराउंड इतना आप शो कर दें।
Hmm. Hmm.
Specifically we will ask you for the specific numbers.
Okay.
Source of survey यानी सैंपलिंग के दौरान गलत जानकारी दी जाती है।
I'll say that this is my percentage that we fixed with you. Now I've discussed this. Then we go to the next level.
मीडिया में फर्जी आंकड़े चलवाने का दावा किया जाता है।
Okay, these changes happened. Why my analysis says that this issue didn't work for this party, this issue didn't work for that party, this issue didn't work for this particular guy, and he said this, he said that, opinion changed, new numbers.
New number.
सर्वे कंपनियाँ देश के करोड़ों लोगों की भावनाओं के साथ विश्वासघात करती हैं।
Is that uh, would you be comfortable completely with cash? Will you be comfortable with check? Will it be a mix of the two or something like that?
We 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 तो are very much comfortable with cash only.
Okay.
News express के चौंकाने वाले खुलासे से साफ है कि देश में ओपिनियन पोल एक मजाक बनकर रह गया है। ऐसे में News Express यह पूछना चाहता है कि करोड़ों लोगों को ठेस पहुँचाने वाले ऐसे ओपिनियन पोल पर क्या बैन नहीं लगना चाहिए।
आज तीन बड़े घटनाक्रम हुए। मुख्य चुनाव आयुक्त ने कहा कि उन्हें तथ्यों का इंतजार है, चुनाव आयोग पड़ताल करने के लिए तैयार है। इसके अलावा शाम चार बजे के आसपास अरविंद केजरीवाल ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि अगर News Express के sting ऑपरेशन में सत्यता है, सच्चाई है, तो फिर बाकी जिन लोगों के ने जिन लोगों पर ये sting ऑपरेशन हुआ है उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, और अगर News Express के sting ऑपरेशन डॉक्टर्ड है तो उसकी News Express के खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। हम किसी भी तरह के जांच के लिए तैयार हैं, ये हमारा लगातार स्टैंड है। हम अपनी जो भी ऑपरेशन की फुटेज है, अनएडिटेड जो टेप्स हैं, उन टेप्स को सभी तक पहुंचाने के लिए तैयार हैं। कोई भी इंडिपेंडेंट जांच एजेंसी उसको उसकी जांच कर सकती है। इसके बाद एक तीसरा डेवलपमेंट आज ये हुआ कि अजय माकन भी चुनाव आयुक्त से मिले और चुनाव आयोग से मिले, और उसके बाद अजय माकन ने चुनाव आयोग से मिलने के बाद ये कहा कि opinion polls पर बैन होना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि 11 जो एजेंसियां हैं उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज होनी चाहिए, उनकी जांच होनी चाहिए और उनको चुनाव आयोग को उनको बैन कर देना चाहिए। ये आ, इस खबर का असर है। बाकी आपने अखबारों में, ट्विटर, फेसबुक पे किस तरह से Operation Prime Minister की चर्चा है ये आप लोग खुद जानते हैं। हमारे साथ कपिल मिश्रा हैं, आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता। इसके अलावा शाइना एनसी हैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। इसके अलावा जेपी धनोटिया जी हैं जो कि मध्य प्रदेश में हैं, कांग्रेस के प्रवक्ता हैं, भोपाल से इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। शाइना एनसी, कपिल मिश्रा, आप सबका स्वागत है। और सतीश के सिंह जो कि News Express के कंसल्टिंग एडिटर हैं, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। सब जगह से एक बात ज़रूर उठ रही है एक स्वर में कि ओपिनियन पोल में मैनिपुलेशन होता है, ओपिनियन पोल में गड़बड़ी होती है। आम आदमी पार्टी की तरफ से भी एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, कांग्रेस की तरफ से भी कहा गया, शाइना एनसी, लेकिन कुछ भी ऐसा दिख नहीं रहा कि जो 80 दिन बचे हैं लोकसभा चुनाव होने में, उससे पहले ओपिनियन पोल को लेकर के कोई बड़ा फैसला होने वाला है।
पोल के बजाय चर्चा में करें तो वो ज़्यादा सही रहता है। क्या है सैंपल साइज हर एक ओपिनियन पोल का? कहीं आप देखेंगे कि 300 से 500 लोग हैं तो कहीं 3000 से 5000। जब करोड़ों की आबादी में इस देश में लोग वोट कर रहे हैं और अलग-अलग प्रांत से अलग-अलग परम्यूटेशन कॉम्बिनेशंस, जहां, अ, फर्स्ट टाइम वोटर्स हो या फिर सीनियर सिटीजन्स हो, महिला के मुद्दे अलग होते हैं, तो आप किस ढंग से अराइव कर सकते हैं कि यही सत्य होगा? लेकिन मैं इसके साथ ज़रूर कहना चाहती हूँ कि फ़िलहाल हाल ही में हमने देखा है कि सभी opinion polls ने एनडीए और भारतीय जनता पार्टी को इतनी भारी संख्या में आ, आ, कहा है कि हमारे सीट्स इतने बढ़ेंगे कि हम स्वागत करना स्वाभाविक है। लेकिन जब विश्लेषण करते हैं तो मैं मानती हूँ कि ज़मीनी स्तर पे जो राजनीतिक पार्टी काम करती है और जो राजनीतिक पार्टी आ, सही प्रगति की राजनीति करना चाहती है, राजनीतिक इच्छा शक्ति दिखानी चाहती है, जो चाहती है कि ये मैंडेट हो, एक मैंडेट ऑन लीडरशिप, एक मैंडेट ऑन स्टेबिलिटी और एक मैंडेट जहां बंटवारा की राजनीति न करें, तो वो स्वाभाविक रूप से 2014 में सिर्फ भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में उनको मिलेगा।
साइना एनसी, साइना एनसी, एक सवाल साइना एनसी, आपकी पार्टी जो है, आप पार्टी कह रही है कि जो 11 लोग जो कथित रूप से पकड़े गए हैं उन पर बैन लगाना चाहिए, एफआईआर होना चाहिए, एसआईटी बननी चाहिए जो ओपिनियन पोल होते हैं। दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी कहती है, बहुत लंबा, कई महीनों से कह रही है कि ओपिनियन पोल बैन होने चाहिए। भारतीय जनता पार्टी इस तरह से परचम लहरा रही है जो आपके रंगों में भी दिखाई पड़ रहा है। आपकी नीति इतनी ढुलमुल क्यों है? क्यों नहीं साफ साफ आप लोग बात कर पा रहे? पार्टी के नेता कहीं बटे हुए, कहीं छटे हुए लग रहे हैं, या फिर किसी तरह से खुल के सामने नहीं आ रही, इसकी क्या वजह है?
देखिए, आम आदमी पार्टी जो सोचे वो उनके जगह सही हो सकता है। उनको पहले एक एजेंडा तो सेट करने दीजिए। कभी-कभी वो भ्रष्टाचार के बारे में बात करते हैं, जो टोपी पहनता है तो वो सत्यवाद हो जाता है। कभी-कभी वो ये आरोप करते हैं कि कम्युनल फोर्सेस को दूर रखना चाहिए। तो ये सब इलेक्शन के मुद्दे जहां लोग अपना मत प्रतिक्रिया रखते हैं वो अपनी जगह है, लेकिन जहां तक ओपिनियन पोल्स, जहां तक देखिए देखिए आप आप कहीं आपका एजेंडा जो है आप बात देखिए, आपका जो एजेंडा है आप पेश कर सकते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का एक ही एजेंडा है और वो है देश की प्रगति, प्रगति की राजनीति और कोई बंटवारा की राजनीति नहीं।
आपको इन दोनों में से किस चीज से प्रॉब्लम है शाइना दीदी? इन दोनों में से किस चीज से प्रॉब्लम है आपको? भ्रष्टाचार पे बात ना करें कि कम्युनलिज्म पे बात ना करें, प्रॉब्लम क्या है आपकी? आपकी प्रॉब्लम क्या है? कम्युनलिज्म पे बात ना करें कि भ्रष्टाचार पे बात ना करें? तो उसके लिए ओपिनियन पोल एजेंसीज को पैसे देके देश की प्रगति की जाएगी।
मोदी जी का मैंडेट क्या है? ये एक मैंडेट ऑन लीडरशिप है, एक मैंडेट ऑन नेतृत्व और एक मैंडेट ऑन स्टेबिलिटी।
ओपिनियन तो नकली डेटा क्रिएट करके देश की प्रगति की जाएगी क्या आप?
जिस प्रदेश में देखिए, आप, आपको जो बोलना है आप आपके वक्तव्य में बोल सकते हैं। जहां तक मुझे मेरा पार्टी के बारे में कहा, कहना है, सबसे पहले समझ लीजिए कि भारतीय जनता पार्टी 2014 में एक स्थिर सरकार बना के मोदी जी हमारे प्रधानमंत्री बन के
जी।
एजेंडा कुछ और है दीदी, आप कुछ और बोल रहे हो।
देश के लिए यही देखने वाले हैं कि किस ढंग से
अभी एजेंडा ये है कि ये जो
देखिए शाइना जी,
बेरोजगारी कम करें, किस ढंग से प्राइस राइज कम करें और जिस ढंग से भ्रष्टाचार को दूर करें।
अरे ओपिनियन पोल की बात हो रही है साइना एनसी जी,
हम लोग हम लोग
वो अपना घोषणा पत्र पढ़ रही है।
और इसके लिए कोई ओपिनियन एक कोई ओपिनियन पोल की आवश्यकता नहीं है इसमें, क्योंकि जनता जो है वो ओपिनियन पोल है।
थोड़ा सा हम लोग
आप जनता से बात कीजिए, फर्स्ट टाइम वोटर्स से बात कीजिए, तो आपको पता चलेगा कि ओपिनियन पोल, देखिए ओपिनियन पोल पे हम निर्भर थे तो अलग-अलग लोग और अलग-अलग वर्ग के लोग हमारे साथ नहीं जुटते,
आप कभी ये ना कह दें कि पोल की ही जरूरत नहीं है, ओपिनियन की तो नहीं है।
चलिए अब
लेकिन जिस संख्या से लोग हमारे साथ जुट रहे हैं तो हम मानते हैं कि ओपिनियन पोल भी शायद गलत हो सकता है, क्योंकि हम
नहीं, लेकिन इस
अच्छा
उनको भी पार
ओपिनियन पोल के बारे में कुछ
शाइना जी,
करके और आगे बढ़
बोलने से क्यों बच रही है भाजपा?
अच्छा
सकते हैं।
इसके बारे में बोलने से क्यों बच रहे हैं आप?
मैं कपिल आपसे भी सवाल लूंगा और शाइना जी आपसे भी बात करूंगा। जेपी धनोपिया साहब भी भोपाल से जुड़े हुए हैं, उनसे भी बात करेंगे। सवाल थोड़ा सा गंभीर इसलिए भी है क्योंकि देश के 80 करोड़ मतदाताओं का प्रश्न है, जिन जिनको वोट देना है अगले तीन महीने में। यूरोपियन यूनियन के कम से कम 16-17 देशों में ओपिनियन पोल बैन है, जबकि वहाँ पर जो साक्षरता का प्रतिशत है वो काफ़ी अच्छा है, उसके बावजूद वहाँ पर बैन है। सिर्फ ये सोचते हुए, ये मानते हुए कि जनता उससे गुमराह होती है। क्या भारत में भी ऐसा हो सकता है? क्या भारत में भी ऐसा होना चाहिए? आम आदमी पार्टी से भी बात करेंगे, कांग्रेस से भी और बीजेपी से भी, एक छोटे से ब्रेक के बाद।